नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Rahul Singh, homeopathic physician. दोस्तों, अभी मैंने आपको कुछ केसेस दिखाए जो हमने होम्योपैथी से ठीक करे और उनके अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट्स भी बिफोर और आफ्टर के दिखाए। और PCOS क्या होता है, किस वजह से होता है, क्या इसके सिम्टम्स हैं, कैसे इसको डायग्नोज किया जाता है, इस पर मैंने लास्ट वीडियो बनाया था जिसे आप देख सकते हैं और उसका लिंक मैं नीचे दे दूँगा, तो वहाँ जाके आप PCOS के बारे में कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि होम्योपैथी में ऐसी क्या मेडिसिन हैं जो PCOS में यूज़ की जाती हैं। अब उससे पहले दोस्तों ये समझना ज़रूरी है कि PCOS यानी polycystic ovarian syndrome या PCOD, ये एक सिंपल डिजीज़ नहीं है, एक कॉम्प्लेक्स डिजीज़ है। बहुत सारे ऑर्गन्स हैं और बहुत सारे सिस्टम्स पे ये अपना असर डालता है। इसका ट्रीटमेंट इतना आसान नहीं है और जो दवाई मैं बताऊंगा वो सिर्फ आपके नॉलेज के लिए, गलती से भी आप खुद से उनको ना लें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है, तो कहीं किसी Homeopathic Doctor को दिखा के ही आप अपना ट्रीटमेंट कराएं। और दोस्तों, कई बार आपने यूट्यूब पे देखा होगा कि ये खा लो एक महीने में PCOS ठीक हो जाएगा या ये करने से दो महीने में PCOS ठीक हो जाएगा। मुझे नहीं लगता कि कोई भी ट्रीटमेंट इतनी जल्दी PCOS ठीक कर सकता है, क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स डिजीज़ है और इसमें सिर्फ मेडिसिन के अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें की जाती हैं। आपको अपनी डाइट का भी ध्यान रखना होता है, आपको क्या खाना है क्या नहीं खाना है, कौन सी चीज़ें फ़ायदा कर सकती हैं, कौन सी चीज़ें नुकसान कर सकती हैं, उन सब चीज़ों का भी ध्यान में रखना होता है। कोई भी ऐसी मैजिक रेमेडी नहीं है जो PCOS को एकदम से ठीक कर दे। आपको बहुत सारी चीज़ें एक साथ करनी होती हैं और अपने रूटीन पे, अपने लाइफस्टाइल पे भी ध्यान रखना पड़ता है, तब जाके ये PCOS की प्रॉब्लम ठीक होती है। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा कि होम्योपैथी में ऐसी कौन सी मेडिसिन है जो PCOS में यूज की जाती है। पर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, नीचे बेल आइकन दिया है उसको प्रेस करें, जिससे कि आगे आने वाले जो वीडियोस का नोटिफिकेशन है वो भी आपको मिलता रहे। तो PCOS आजकल जो फीमेल्स में इनफर्टिलिटी का एक बहुत बड़ा कॉज है और जिसकी वजह से वो कंसीव नहीं कर पाते। तो होम्योपैथी में जो मेडिसिन्स होती हैं, एक तो ये सेफ़ होती हैं, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, और ये जो PCOS की प्रॉब्लम को एक तो मेंसेस को तो रेगुलर करती है, आपको कंसीव करने में भी हेल्प करती हैं, और PCOS की जो दूसरे सिम्टम्स हैं उनको भी ठीक करती है और परमानेंट सॉल्यूशन आपको देती है। कुछ मेडिसिन हैं जो होम्योपैथी की, उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले एक मेडिसिन आती है एपिस मेलिफिका। तो एपिस मेलिफिका PCOS में बहुत यूज़फुल मेडिसिन है, और अगर आपके जो ओवेरियन जो रीजन में या लोअर एब्डोमेन में ऐसा पेन होता है कि जैसे किसी कीड़े ने काट लिया या डंक मार दिया, जैसे मधुमक्खी के डंक से पेन होता है, उस तरह का अगर दर्द होता है तो एपिस एक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन हो सकती है। और इनके जो पेशेंट होते हैं उनको एक तो गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, गर्मी के सीज़न में बहुत परेशान हो जाते हैं, और ज़्यादातर अगर राइट में सिस्ट है तो उसमें ये बहुत फ़ायदा करती है।
उसके बाद एक मेडिसिन आती है कैलकेरिया कार्ब। तो कैलकेरिया कार्ब उन पेशेंट्स में या उन लेडीज़ के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है जो फैट होती हैं, मतलब मोटी होती हैं, गोरी होती हैं और जिनका जो पीरियड है बहुत ज़्यादा होते हैं, काफ़ी टाइम तक नहीं आते, पर जब आते हैं तो बहुत लंबे चलते हैं और बहुत ज़्यादा उनको डिस्चार्ज होता है, उनकी जो ड्यूरेशन है वो ज़्यादा होती है और उन्हें बहुत जल्दी मोटापा आने लगता है, उनका वेट गेन होने लगता है, पसीना बहुत आता है, ठंड बहुत जल्दी लग जाती है और बहुत जल्दी जल्दी खांसी जुकाम या कोल्ड की प्रॉब्लम होती है और मिट्टी या चौक खाने की इच्छा होती है, तो उन पेशेंट्स के लिए कैलकेरिया कार्ब बहुत अच्छी मेडिसिन। अगली मेडिसिन होती है होम्योपैथी में, वो है ग्रेफाइटिस। तो ग्रेफाइटिस भी जो मोटे जो महिलाएं होती हैं जिनका वेट बहुत ज़्यादा होता है और जिनको ठंड ज़्यादा लगती है कैलकेरिया कार्ब की तरह, उन महिलाओं के लिए ग्रेफाइटिस है। पर अंतर है कि ग्रेफाइटिस की महिला उतनी गोरी नहीं होती जितना कैलकेरिया कार्ब की जो महिला होती है वो गोरी होती है। और इनको भी पेट में दर्द होता है, अपर जो एरिया होता है एब्डोमेन का उसमें ज़्यादा पेन होता है। दोस्तों एक मेडिसिन होती है लैकेसिस। तो लैकेसिस ज़्यादातर जिनको लेफ्ट साइड की ओवरी में सिस्ट होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। लैकेसिस के पेशेंट को टाइट कपड़े पसंद नहीं होते, मतलब अगर टाइट कपड़े वो पहन लेते हैं तो बेचैन हो जाते हैं। और इनको जो मेंसेस होती है बहुत स्कैंटी, मतलब बहुत कम समय के लिए होती है, होती भी है तो एक दो दिन होके बंद हो जाती है। और इनको भी पेट में दर्द होता है, जैसे ही मेंसेस का फ्लो स्टार्ट होता है तो वो पेट दर्द ठीक हो जाता है। और ये बहुत बड़बोली होती हैं, बहुत हद से ज़्यादा बात करती हैं, बिना मतलब के बेतुकी बातें करती हैं और इन्हें बोलना बहुत पसंद होता है। और थोड़ा इनको जेलसी नेचर भी होता है, दूसरी जो महिलाएं हैं उनसे छोटी छोटी बात पे जलन होती है, तो ये अगर नेचर है तो लैकेसिस काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन हो सकती है। उसके बाद एक मेडिसिन आती है नेट्रम म्यूर। तो नेट्रम म्यूर भी उन महिलाओं के लिए बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है जिनको मेंसेस इरेगुलर रहते हैं या उनके सप्रेस हो जाते हैं, काफ़ी टाइम तक नहीं आते, या वो कंसीव नहीं कर पा रहे हैं PCOS की वजह से, तो इस मेडिसिन की हेल्प से वो कंसीव कर सकते हैं। उन्हें धूप में जाने से सर में दर्द होने लगता है, नमक ज़्यादा खाने की इच्छा होती है, कई बार अलग से भी वो अपने खाने में नमक ऐड करते हैं और छोटी छोटी बातों पर रोने लगते हैं, अकेले रहने की इच्छा होती है, ज़्यादा लोगों से बात नहीं करते हैं। तो ये अगर नेचर है तो नेट्रम म्यूर उस केस में PCOS के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन हो सकती है। उसके बाद दोस्तों एक मेडिसिन आती है पल्सेटिला। तो पल्सेटिला में भी मेंसेस काफ़ी लंबे टाइम तक एमिनोरिया की शिकायत होती है, उन्हें मेंसेस नहीं आती है, अगर आती भी है तो बहुत डिस्चार्ज कम रहता है और बहुत पेनफुल होता है। और ज़्यादातर जो ये यंग गर्ल्स होती हैं उनके PCOS की कंडीशन में पल्सेटिला बहुत इफेक्टिव मेडिसिन होती है। और इन्हें प्यास कम लगती है और वीपिंग टेंडेंसी होती है, छोटी छोटी बातों पे रोने लगती हैं।
तो अगर इस तरह के सिम्टम आते हैं तो pulsatilla बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। बंद कमरे में इनको घुटन होती है और खुली जगह पे इनको बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद दोस्तों एक मेडिसिन होती है सीपिया। तो सीपिया में भी जो मेंसेस होती है बहुत लेट होती है, टाइम से बहुत लेट आती है और आती भी है तो बहुत डिस्चार्ज कम होते हैं और इन्हें हमेशा एक पेट में भारीपन सा लगता है, कि ऐसा लगता है कि कुछ बाहर निकल रहा है पेट से। और अगर इनफर्टिलिटी है, कंसीव नहीं कर पा रहे हैं PCOS की वजह से, तो सीपिया बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। और इसमें एबनॉर्मल जो हेयर ग्रोथ है, जो हमने PCOS के सिम्टम बताए थे हिर्सुटिज्म की अनवांटेड हेयर ग्रोथ होती है, तो अगर ऐसा खासतौर से अगर अपर लिप पे जो लेडीज़ को हेयर आते हैं तो सीपिया बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है उस केस में। और इनको भी ठंड ज़्यादा लगती है, चिड़चिड़ापन ज़्यादा रहता है, किसी से बात करने की इच्छा नहीं होती है, बच्चों के लिए, हस्बैंड के लिए कुछ काम करने की इच्छा नहीं होती। और लिकोरिया की भी अगर प्रॉब्लम है तो सीपिया बहुत इफेक्टिव मेडिसिन हो सकती है PCOS को ठीक करने में और साथ में इनफर्टिलिटी के लिए भी। उसके बाद दोस्तों एक मेडिसिन आती है थूजा, जिनको मल्टीपल सिस्ट होते हैं, खासतौर से लेफ्ट साइड में होते हैं और उनको इरेगुलर मेंसेस रहते हैं और उनको भी अनवांटेड हेयर ग्रोथ की दिक्कत होती है, या सिस्ट के साथ कई बार बच्चेदानी में रसोली जिसको हम फाइब्रॉइड कहते हैं वो भी हो सकते हैं। तो इन सब केसेस में जो थूजा है बहुत अच्छा काम करती है और हार्मोन को बैलेंस करके PCOS को ठीक करती है। इसके अलावा और भी मेडिसिन है जैसे कि ओलियम जैक है। ओलियम जैक जिनको अनवांटेड हेयर ग्रोथ होती है तो उसको कम करने के लिए, उन बालों को सॉफ्ट करने के लिए ओलियम जैक थ्री एक्स में या मदर टिंचर में बहुत इफेक्टिव है। इसके अलावा फोलिकुलिनम एक मेडिसिन होती है जो अगर आपके फोलिक्यूल मैच्योर नहीं हो पा रहे हैं ओवरीज में तो उसको बीच बीच में देने से 200 पावर में मेंसेस नॉर्मल होती है, ओवरीज में जो फोलिकुल्स हैं वो ग्रो करने लगते हैं। इसके अलावा सेनेसियो मदर टिंचर है जिनको इरेगुलर मेंसेस के साथ लिकोरिया की भी प्रॉब्लम रहती है जिसकी वजह से इनफर्टिलिटी रहती है, तो सेनेसियो मदर टिंचर उसमें काम कर सकता है। अगर मेंसेस खुल के नहीं हो पा रही है तो गॉसिपियम एक मदर टिंचर होता है, वो भी इसमें काफ़ी इफेक्टिव है। और अम्यूर नेटोनेट्रम ट्रैचुरेशन टैबलेट में थ्री एक्स टैबलेट में भी काफ़ी इफेक्टिव है। अगर यूट्रस कमज़ोर है, उसमें फाइब्रॉइड्स हैं और साथ में PCOS की प्रॉब्लम है तो औरम्यूर नेटोनेट्रम भी यूट्रस को स्ट्रेंथ देने के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। तो दोस्तों इसमें होम्योपैथी में इस तरह से बहुत सारे मेडिसिन है जो पेशेंट के ओवरऑल सिम्टम्स को मैच करके और उन्हें क्या क्या प्रॉब्लम है, बाकी और उनके क्या सिम्टम्स हैं उनके हिसाब से अगर देते हैं तो PCOS की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो सकती है। तो दोस्तों अब आप जो अनवांटेड हार्मोनल थेरेपी है जो सिर्फ जब तक लेते हैं तभी तक काम करती है, उसकी जगह आप होम्योपैथी मेडिसिन अगर चूज़ करते हैं तो एक तो ये परमानेंट सोल्यूशन देती है, और अगर इस वजह से आप कंसीव नहीं कर पा रहे हो या इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है तो आपको कंसीव करने में भी हेल्प करती है। आपको मैंने कुछ क्योर्ड केस भी दिखाए हैं और होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में भी बताया है। अगर आप इस प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं तो अपने आसपास जो भी अच्छे Homeopathic Doctor हैं उनसे मिलें, आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि PCOS के केस में आपको लाइफस्टाइल में क्या चेंजेस करने चाहिए, अपनी डाइट में, खाने पीने में क्या चीज़ें खानी चाहिए, क्या चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए, जिससे कि आप PCOS को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, इसमें दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक करें और ज़रूरतमंद लोगों के साथ इसको शेयर करें, जिससे दूसरे लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके। धन्यवाद।